Japanese language learners के लिए JLPT यानी Japanese language proficiency test जो कि ग्लोबल सर्टिफिकेशन होता है, उसका हाईएस्ट लेवल जो कि होता है N1 की तैयारी हम किस तरह से शुरू कर सकते हैं और किस तरह से ख़त्म कर सकते हैं सक्सेसफुली JLPT के N1 level को पार करने के लिए। आइए इस वीडियो के अंदर हम सीखने की कोशिश करेंगे। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ, जो इस वीडियो को देख रहे हैं, यानी कि अगर आप N1 को टारगेट करना चाहते हैं, N1 की पढ़ाई को शुरू करना चाहते हैं, तो आपको ये बहुत सारी बातें पता चल चुकी होंगी अब तक कि अगर खाली कांजी को लिखते रहे या फिर थोड़ी वोकेबलरी याद करते रहे तो Japanese language में सर्टिफिकेशन जब ऊपर ऊपर हायर लेवल तक जाता है, जैसे N2 N1 तक जाता है, तो खाली उससे काम नहीं चल पाता है। आपको लॉन्ग पैसेजेस की रीडिंग करनी पड़ती है, उसके इंफॉर्मेशन को, उसको डेटा को अच्छी तरह से कॉम्प्रिहेंड करके उसके पीछे की स्टोरी को समझ के आंसर्स करने होते हैं। ये बात आपको पता चल चुकी होगी अगर आपने N3 N2 attempt किया हुआ है और आप N1 की प्रिपरेशन के लिए तैयार हैं। और ये चीज़ मैंने अपने पिछले videos में भी काफ़ी बताई हुई है। अगर आप आ, मतलब बहुत लंबी चौड़ी डिटेल है, अगर आप, मैं रिकमेंड करूँगा कि आप उनको भी as a psychology, as a style of study के एंगल से अगर आप पढ़ेंगे, सॉरी सुनेंगे, तो आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। और अब हम बात करते हैं N1 की, जो कि सबसे हाईएस्ट हाईएस्ट लेवल क्यों है, क्योंकि इससे ऊपर कोई लेवल नहीं है, तो हम यही कह सकते हैं कि आ, ये सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है इसकी पूरी अच्छी तरह से Japanese language की नॉलेज होना, डेप्थ में नॉलेज होना, खाली वर्ड्स की ही नहीं, खाली सेंटेंस स्ट्रक्चर की ही नहीं, सेंटेंस को किस तरह से इन्हेंस करने के लिए, मतलब स्टोरी को अच्छी तरह से डिटेल में एक्सप्लेन करने के लिए, अपने इमोशन को एक्सप्लेन करने के लिए, इमोशन को अच्छी तरह से बताने के लिए राइटर ने बहुत सारी लाइंस में अलग अलग एंगल्स से जो चीज़ बताई गई है, ठीक है, वो चीज़ पूछी जा सकती है, वही चीज़ इनफैक्ट पूछी जाती है। कभी भी डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता है, आपको इतना तो पता ही होगा और आपने N1 की कॉम्प्रिहेंशन की थोड़ी सी स्टडी करी है। जैसे कि nihongomax डॉट कॉम पर भी मैंने N1 के आ, बड़े सारे क्लासेस में डिवाइड करके अलग अलग एंगल्स से समझाने की कोशिश करी है, तो आप उसको भी ज़रूर ट्राई करिए, वो आपका बहुत अच्छा बेस बना देगा। और उसके बाद फिर आप एक्स्ट्रा कोर्स को भी कहीं से आ, मतलब खुद ही रीड करके, खुद ही कॉम्प्रिहेंड करके स्पीड बनाने की प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट है N1 का, जो मैं Dokkai की बात कर रहा हूँ, यानी कॉम्प्रिहेंशन पैसेजेस की बात कर रहा हूँ, उस पर सबसे ज़्यादा टारगेट रखिए। वही आपको बहुत अच्छी अच्छी, बहुत रिफाइंड, बहुत हाई लेवल वोकेबलरी सिखाएगा। जैसे कि अगर इंग्लिश लैंग्वेज की बात करें तो बहुत बड़े बड़े वर्ड्स जैसे मैनिफेस्टेशन, रेजरेक्शन, ठीक है, इस तरह के वर्ड्स जो जैसे फॉर एग्जांपल फिल्मों में यूज़ होते हैं, तो वो वर्ड्स आपको सीखने को मिलेंगे। वो मैं पूरी तरह से रिकमेंड करता हूँ कि आप Dokkai से ही सीखें। अलग से N1 की पहले मैं वोकेबलरी पूरी याद करूँ, उसके बाद फिर मैं Dokkai या किसी चीज़ को अटेम्प्ट करूँ, तो ये बिल्कुल गलत अप्रोच होगी। N1 की वोकेबलरी कभी ख़त्म ही नहीं हो पाएगी, ठीक है, अगर आप इस एंगल से सोचेंगे तो। हाँ, अगर स्मार्ट, अगर स्मार्टली अगर आप सोचें तो 2-3 दिन 4 दिन में मैं पूरी वोकेबलरी को 2 बार 3 बार रीड कर लेता हूँ, उसके बाद मैं Dokkai के ऊपर जाऊँगा, वो भी ठीक है, वो भी कोई दिक्कत नहीं है। और डायरेक्टली अगर आप Dokkai से सीखना चाहते हैं तो वो भी बहुत अच्छी बात है। दूसरा पॉइंट मैं कहूँगा बल्क में पढ़ाई करिए। बल्क का क्या मतलब है कि अगर देखिए टाइम तो आपको निकालना ही पड़ेगा, लेकिन अगर आप डेली अपनी हैबिट बना ले 2 या 3 या चलिए 1 या ठीक है छोटा बड़ा मिला के 1.5 2 कह सकते हैं, डेली अगर आप सॉल्व कर पाएँ तो आपको फ्रैंकली स्पीकिंग ज़्यादा किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर हम वोकेबलरी की बात करें या कांजी की बात करें तो वो बात अलग है, आपका 50-60% Dokkai से ही आपको सीखने को मिल जाएगा। अ, अलग से आपका सिर्फ 50-60%, अ, और जो कि ऑनलाइन अवेलेबल है, बहुत सारा मटेरियल है अवेलेबल है, आप उससे सीख सकते हैं। उसमें 2-3 दिन ही लगेंगे अगर आपने Dokkai की अच्छी तरह से प्रैक्टिस करी हुई है, ठीक है। तो आप अपनी जॉब के साथ या अपनी किसी और स्टडी के साथ भी N1 को पढ़ के पास कर सकते हैं, जो कि सुनने में इम्पॉसिबल लग रहा है, लेकिन अगर आप पहले दिन से ट्राई करने की कोशिश करेंगे, Dokkai से शुरू करने की कोशिश करेंगे तो इम्पॉसिबल नहीं है। अब बात करते हैं chokai की, यानी कि listening क्वेश्चंस जो होते हैं N1 में, ख़ास तौर पे ऐसी ही सिचुएशन को बोला जाता है जो कि बहुत फॉर एग्जांपल फॉर्मल है, सब लोगों के सामने फॉर एग्जांपल एक स्पीच है और उसके थ्रू राइटर क्या कहना चाहता है, जैसे कि एनर्जी रिसोर्सेज के बारे में या ग्लोबल वार्मिंग के बारे में अगर नैरेटर कुछ बता रहा है तो आपको वो कॉम्प्रिहेंड करना है एज अ स्टोरी। अगर आप वोकेबलरी के पीछे भागेंगे तो फिर मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये वोकेबलरी, और इसमें कई सारा, कई बार ऐसा भी होता है कि ये वर्ड इस वर्ड से बिल्कुल सिमिलर है, मतलब दोनों का ही मीनिंग एक है, तो यहाँ पर ये वर्ड क्यों यूज़ हुआ है, तो वो, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखिए कि क्यों का कोई रीज़न नहीं होता। अगर उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करें या फिर किसी हिंदी में भी ट्रांसलेट करें तो भी आपको ना ये लगेगा दोनों वर्ड्स यूज़ हो सकते हैं, लेकिन उस सिचुएशन में किस हिसाब से, मतलब कितना फॉर्मल सिचुएशन है, कितना भारी कंटेंट है, उस हिसाब से उस वर्ड को यूज़ किया गया है। अगर आपने N two N three experience किया हुआ है तो आपको ये बात पता ही होगी। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि chokai को पहले एक स्टोरी की तरह सुने, उसके बाद पॉज कर करके आप उस कंटेंट को अच्छी तरह से 100% कॉम्प्रिहेंड भी कर सकते हैं और ट्रांसलेट भी कर सकते हैं। लेकिन पहले आपको प्रैक्टिस के लिए chokai को एक स्टोरी की तरह सुन के सॉल्व करना है। अगेन इसमें भी यही ज्ञान है कि बल्क में करिए। अगर आप डेली एक या दो क्वेश्चंस भी कर सकते हैं, या फिर एक दिन छोड़ के एक दिन, जैसे एक दिन Dokkai का करा, एक दिन chokai, फिर एक दिन Dokkai, फिर एक दिन chokai, ऐसे भी आप चल सकते हैं। और अगर आपके पास टाइम है तो फिर इसको और थोड़ा सा बढ़ाइए। लेकिन N1 को ऐसा मत समझिए कि इम्पॉसिबल है, मैं करूँगा क्या, मतलब कहाँ से स्टार्ट करूँ, कहाँ से एंड करूँ। तो स्टार्ट करने के लिए मैंने आपको बता दिया, आप nihongomax डॉट कॉम से स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद बहुत सारा एम्पल मटेरियल है इंटरनेट पे, आप डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। एन वन खुद की ही प्रैक्टिस से ही बड़े आराम से क्लियर हो सकता है। ये मैं आपको कन्वे करना चाहता हूँ इस वीडियो के थ्रू। हम भी, आ, मैं भी सैटरडे संडे बैच इस बार स्टार्ट कर रहा हूँ एन वन और एन टू दोनों का। तो आप उसमें भी आके, अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो उसमें भी आके आप एक फ्री ट्रायल क्लास ले सकते हैं और फिर उसमें भी मुझसे डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछ सकते हैं कि एन वन की Dokkai को शुरू कैसे करा जाए या ख़त्म कैसे किया जाए, या पहले लॉन्ग Dokkai की प्रैक्टिस करें या शॉर्ट Dokkai की प्रैक्टिस करें, ये सब डिटेलिंग आप मुझसे पूछ सकते हैं। अब बात करते हैं बुम्पो की, यानी कि ग्रामर की। ग्रामर जो है फ्रैंकली स्पीकिंग आपको सुन के थोड़ा अजीब लगेगा, काफ़ी सारी ग्रामर ऐसी है एन वन के अंदर जो कि यूज़ नहीं होती, ठीक है, लेकिन वो एन वन के लिए आपको याद रखनी पड़ेगी। और काफ़ी सारी ऐसी ग्रामर है जो काफ़ी यूज़ होती है। जैसे कि अगर देखिए मुझे Japan का बहुत एक्सपीरियंस है, उसमें मैंने जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है लगभग फिफ्टी परसेंट वोकेबलरी यूज़ होती है, सॉरी ग्रामर यूज़ होती है बड़े बड़े स्पीच में या बड़े बड़े डिस्कशंस में, ऑफिशियल डिस्कशंस में। जैसे मैंने आईटी कंपनी में भी काम किया हुआ, तो आईटी कंपनी में क्योंकि एक्यूरेट कम्युनिकेशन करना बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए इन सब हैवी पैटर्न्स का यूज़ किया जाता है, हैवी वोकेबलरी का यूज़ किया जाता है। मैं रिकमेंड करूंगा कि इंटरनेट पर ऐसा मटेरियल भी बहुत अवेलेबल है जो कि आपको आईटी से रूबरू करवाएगा। और आईटी में क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अब जापानीज़ के साथ थोड़ा-थोड़ा आईटी सीखना, सीख के आईटी कंपनीज में काम करना भी एक ट्रेंड बनता जा रहा है, तो वो भी आपके एन वन में भी हेल्प करेगा और आपकी आईटी नॉलेज में भी हेल्प करेगा। तो वापस आते हैं बुम्पो की बात पर। बुम्पो के लिए मैं आपको बता रहा था कि बुम्पो जो यूज़ नहीं होती है उसको आप एंड के लिए रख लो। एक दो दिन में, तीन दिन में आप उसको चार बार पांच बार रीड करोगे तो आपका सेवेंटी परसेंट उसमें से हो, और जो यूज़ होती है वो आप अच्छी तरह से पहले से याद करो, आपके कम्युनिकेशन में भी काम आएगी और एन वन में भी काम आएगी। अब बात ये आती है कि हम सेलेक्ट कैसे करें। ये इसका आंसर मेरे पास भी नहीं है। फ्रैंकली स्पीकिंग अगर मान लीजिए किसी बुक में वन हंड्रेड फिफ्टी पैटर्न्स दिए हुए हैं तो मैं अराउंड सेवेंटी एट्टी पैटर्न्स ऐसा मैं कह सकता हूँ कि ये काफ़ी काफ़ी यूज़ होते हैं। जैसे अगर नॉवेल्स की बात करें, राइटर अपने इमोशंस को किस तरह से जाहिर करता है, या फिर सोसाइटी में किस तरह, कौन सी तरह की प्रॉब्लम है जिसका सॉल्यूशन ये ये हो सकता है, या फिर लोगों को इस तरह से सोचना चाहिए, इन चीज़ों के लिए इन पैटर्न्स का बहुत बहुत यूज़ होता है, काफ़ी काफ़ी यूज़ होता है। हाँ, बट ये प्रॉब्लम तो बनी रहेगी कि उसको हम डिफ्रेंशिएट कैसे करें कि यूज़ होता है या नहीं होता है। तो आ, इसके सॉल्यूशन के लिए आप, चलिए कोई बात नहीं, मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीडियो में इसका भी मैं आपको सॉल्यूशन बता पाऊँ। लेकिन फ़िलहाल अगर आपको कोई गाइड कर पाए या आप कहीं से पूछ पाओ कि ऐसे कौन से पैटर्न्स हैं जो मैं पहले सीख लूँ और मेरे कम्युनिकेशन में भी काम आएंगे, और ऐसे कौन से पैटर्न्स हैं जिनको बिल्कुल एंड के लिए रखना है मुझे दो तीन दिन के लिए, ठीक है, उसको एज इट इज़ इनपुट करना है और JLPT में जाके आउटपुट कर देना और भूल जाना है, ठीक है। तो I think इन सब चीज़ों का आप फॉलो करेंगे तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है N one. Don't worry, confidence ही, कोई भी लेवल हो, कॉन्फिडेंस ही आपको जिता सकता है। पढ़ाई, ट्रेनिंग, रिपीटिशन, डिसिप्लिन ही आपको जिता सकता है, कोई तरीका नहीं जिता सकता। हम हमेशा तरीके अगर ढूंढते हैं, देखिए तरीकों पे भी मैंने पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बोला था कि आपको क्या चीज़ चाहिए, डिसिप्लिन चाहिए, डेडिकेशन चाहिए, तो जी नहीं, इन सब चीज़ों का आंसर है लव। ठीक है, अगर आप Japanese language से लव करते हैं तो डेडिकेशन भी आ जाएगा, डिसिप्लिन भी आ जाएगा, टारगेटेड भी हो जाएंगे आप, शेड्यूल भी बन जाएगा, डिवाइड भी कर सकते हैं, आपका खुद का मनपसंद काम बन जाएगा कि वाह ये तो मैं, मुझे अच्छा लग रहा है बल्कि करने में। ठीक है, उसके बाद फिर कोई लेवल आपको रोक नहीं सकता, मतलब कोई रोक नहीं सकता आपको लेवल्स को क्लियर करने में। और अगेन मैं कहूँगा in the end nihongomax dot com पर ये सारी गाइडेंस समेत आपको डिवाइडेड मटेरियल मिल जाएगा। All the best, thank you so much.